Hello and welcome to Success Mantra. तो स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल पे। तो Japan की हमारी जो कैपिटल है टोक्यो, अभी उसके बारे में बहुत सारी रिपोर्ट दुनिया भर में पब्लिश हुई। हमारे इंडियन न्यूज़पेपर ने भी बड़ी उसको प्रायोरिटी बेस पे छापा कि वही जो टोक्यो है, Tokyo has become the sex tourism hub amid the rising of poverty, है ना, ये रिपोर्ट बता रही है और हिंदुस्तान टाइम्स की ये खबर है। इसके अलावा फिर हमारी एनडीटीवी ने भी इसको कवर किया कि the this Asian city is emerging as the sex tourism hub, it's not where you think. ठीक है, अब देखो Japan, Japan को जब हम विजुलाइज करते हैं तो एक कैसी इमेज आती है, है ना। आप देखते होंगे यूट्यूब चैनल पे कि है ना सिक्स लेन रोड्स, है ना, high speed trains, bullettrains, metro, है ना, बड़ी बड़ी बिल्डिंगें, है ना, कि मतलब एक प्रॉस्पेरिटी वाला एक सीन हमारी आंखों में आता है जब कभी भी हम इमेजिन करते हैं अबाउट Japan. ठीक है, अब ये कहाँ से सेक्स कैपिटल बन गया टोक्यो, कहाँ से ये पॉवर्टी की बात हो रही है। और ऐसा नहीं है कि इसको कोई वर्ल्ड मीडिया ऐसे ही कवर कर रहा है किसी रिपोर्ट के बेसिस पे। Japan के लोग, Japan की जो ऑफिशियल्स हैं, गवर्नमेंट ऑफिशियल्स हैं, वो इस बात को एक्सेप्ट कर रहे हैं कि भाई जो Japan का टोक्यो सिटी है, यानी कि जो Japan की कैपिटल भी है, है ना, वो एक नई सेक्स कैपिटल के रूप में उभरा है, सेक्स टूरिज्म के रूप में, है ना, सेंटर के रूप में उभरा है। अब तक जैसे जैसे टूरिज्म कई तरह का होता है, है ना, जैसे हमारे India में अगर देखो, अगर India में देखो तो किस तरह का टूरिज्म आपको देखने को मिलेगा, किस तरह का टूरिज्म आपको देखने को मिलेगा ज्यादातर हेरिटेज, हेरिटेज साइट्स हमें देखने को मिलेंगी, तो हेरिटेज टूरिज्म देखने को मिलेगा, रेड फोर्ट, ताजमहल, है ना, जो भी है, है ना, जितनी भी मॉन्यूमेंट्स बने हुए हैं हिस्टोरिकल, है ना, वो आपको देखने को मिलेंगे। तो हेरिटेज टूरिज्म देखने को मिलता है। बाकी रिलीजियस टूरिज्म देखने को मिलता है, बहुत सारे टेम्पल्स हैं तो रिलीजियस टूरिज्म के लिए जाना जाता है। ठीक है, अगर वेडिंग टूरिज्म की बात करें, वेडिंग टूरिज्म है ना, लोग शादियां करने जाते हैं दूर दूर, ठीक है, तो उसके डेस्टिनेशन के रूप में Italy, है ना, आप देखो जितनी भी इंपॉर्टेंट सेलिब्रिटीज की जो शादियां होती हैं, है ना, वो कहाँ करते हैं वो लोग, Italy में करते हैं। तो Italy फेमस है एज ए वेडिंग टूरिज्म। अगर आप बीच टूरिज्म की बात करते हो, बीच टूरिज्म की बात करते हो तो आपके आ, हमारी आंखों में जो आता है वो Maldives आता है। Maldives में क्यों जाते हैं लोग, बीच टूरिज्म के लिए जाते हैं। तो इस तरह से कई कई तरह के टूरिज्म होते हैं जहां लोग जाते हैं उस पर्पज से। ठीक है, इसी तरह से एक होता है सेक्स टूरिज्म। ठीक है, सेक्स टूरिज्म एक ऐसी एक्टिविटी होती है, है ना, जहां पर जो मेल या फीमेल जो भी है, है ना, एक पर्टिकुलर प्लेस पे जाते हैं, है ना, टू गेट सेक्सुअल प्लेजर। ठीक है, तो सेक्सुअल प्लेजर के लिए जाना पसंद करते हैं। तो अभी तक जब हम सेक्स टूरिज्म की बात करते थे कि भाई कहां पर जाते हैं लोग सेक्स टूरिज्म के लिए, तो एक नाम आता था bangkok।
Thailand की जो कैपिटल है वो सेक्स टूरिज्म के लिए जानी जाती थी, है ना। जैसे कोई भी कह देता था कि bangkok जा रहे हैं, तो अगर वो bangkok के जनरल पर्पज के लिए भी जा रहा था तो जा रहा होता था तो वो कहने में हेजिटेट करता था कि भाई हम bangkok जा रहे हैं, ठीक है। तो इस तरह की इमेज बन गई थी क्योंकि फेमस ही था सेक्स टूरिज्म के लिए। अब ये जो bangkok का जो क्राउन है सेक्स टूरिज्म का, ये छीन लिया है टोक्यो ने, और टोक्यो इमर्ज हो रहा है the new sexual tourism capital of Asia, Asia के नए सेक्स टूरिज्म के हब के रूप में। अब कैसे ये प्रॉस्परस कंट्री है ना, जो अपनी, अ, हाई परचेजिंग पावर पैरिटी के लिए, अ, मतलब हाई जीडीपी के लिए, हाई ग्रोथ के लिए जाना जाता था, मैन्युफैक्चरिंग technology की जब बात आती है तो Japan का नाम आता है, कैसे उसका ही capital city sex, sex tourism के, है ना, घेरे में चला गया, कैसे वहाँ के लोग सेक्स टूरिज्म में इंडल्ज होने लगे, ठीक है। तो इसकी जो मेन वजह है ना, और जैसे सेक्स टूरिज्म के बारे में बोला जाता है कि भाई अगर किसी कंट्री में या किसी प्लेस पे सेक्स टूरिज्म हो रहा है तो उसका, है ना, सिर्फ और सिर्फ एक ही सबसे बड़ा रीजन होता है, और वो रीजन होता है गरीबी, पॉवर्टी। यानी कि अगर कहीं पे लोग सेक्स टूरिज्म, है ना, के लिए जा रहे हैं तो वो प्लेस क्या कंसीडर कर लिया जाता है, गरीब कर कंसीडर कर लिया जाता है, क्योंकि है ना कोई सेक्स टूरिज्म कोई क्या कहते हैं, कोई प्राइड का मैटर नहीं है, है ना, कि भाई हम सेक्स टूरिज्म ऑफर कर रहे हैं, ठीक है, या फिर हम सेक्सुअल एक्टिविटीज ऑफर कर रहे हैं, तो ये कोई प्राइड का ऑनर नहीं है, ये सब क्या करते हैं लोग मजबूरी में करते हैं, है ना। तो ऐसा मान लिया जाता है कि वहां पे पॉवर्टी होगी, तो Japan में पॉवर्टी है ना, जैसे कि नेपाल में, है ना, बहुत साल पहले 2015 में अर्थक्वेक आया था, और नेपाल में जिस एरिया में भूकंप आया था, अर्थक्वेक आया था, उस एरिया की जो फीमेल्स थी वो किस में एक्ट-, अ, इंडल्ज हो गई थी, सेक्सुअल एक्टिविटीज में इंडल्ज हो रही, हो, होने लगी थी। तो, अ, दैट इज वाई, अ, बाद में क्या किया, जो नेपाल की गवर्नमेंट है उन्होंने कंट्रोल किया कि भाई क्या चाहिए आपको, बेसिक नेसेसिटी चाहिए हम देते हैं, बट आप इन एरियाज में मत जाओ, इन सेक्सुअल एक्टिविटीज में मत जाओ, सेक्सुअल टूरिज्म को प्रमोट ना करो। तो नेपाल ने इस चीज़ को तो रोक लिया, ठीक है, बट Japan में क्यों नहीं रुक रही है, Japan की गवर्नमेंट क्या कर रही है, है ना, ये जानने की कोशिश करते हैं। तो देखो Japan के साथ प्रॉब्लम क्या हुई, अ, जो covid-19, ठीक है, सबके लिए एक क्या बन के आया, ब्लैक एरा बन के आया एक covid-19, सबके, अ, जो रोजगार थे, एम्प्लॉयमेंट थे, वो ठप हो गए और पूरी दुनिया इंपैक्ट हुई इस covid-19 से, है ना। और ऐसे में japan, japan भी इस दुनिया का पार्ट है, डेवलप है, टेक्नोलॉजिकली एडवांस है, बट है ना रहते ह्यूमन ही है, है ना, एंड इस दुनिया का पार्ट है। तो covid-19 से ये Japan को भी हिट किया, तो Japan में कई लोगों की जो जॉब्स थी वो चली गई, ठीक है। उसके बाद जब covid-19 के रेस्ट्रिक्शन हटे, ठीक है, उसके बाद जो जॉब है वो प्रायोरिटी बेस पे किनको मिलने लगी, मेल्स को मिलने लगी, और जो फीमेल्स है ना वो अनएम्प्लॉयड रह गई। तो इन फीमेल्स ने क्या डिसाइड किया, है ना, इन्होंने अपना घर चलाने के लिए, अपनी लग्जरीज को पूरा करने के लिए, है ना, ये जो सेक्सुअल एक्टिविटीज हैं वो स्टार्ट कर दी।
2020 के टाइम पे ये चीज़ें क्या होती थी, अनऑर्गेनाइज्ड फॉर्म में होती थी, बट बाद में क्या हुआ, ये ऑर्गेनाइज्ड फॉर्म में होने लगी, फर्म बनने लगी, है ना, जो मास लेवल पे फीमेल्स को क्या करती हैं, रिक्रूट करती हैं और उनको इन कामों के लिए इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है। जैसे एक गवर्नमेंट ऑफिशियल है Japan के, उन्होंने बताया कि भाई हम पुअर हो रहे हैं, ठीक है, क्योंकि हमारे यहाँ पे ये सारी चीज़ें क्या हो रही हैं, है ना, फ्लॉरिश कर रही हैं, और इसका रीज़न क्या है, है ना, महिलाओं को जो अनएम्प्लॉयमेंट है वो ना मिलना, ठीक है। अब जैसे क्या है, अब आप क्वेश्चन करोगे कि भाई इंडिया में भी तो महिलाओं को, है ना, प्रायोरिटी बेस पे एम्प्लॉयमेंट नहीं दिया जाता। अगर आप आज भी देखो हमारे कॉर्पोरेट सेक्टर में या किसी भी गवर्नमेंट सेक्टर में, है ना, तो ये रेशियो आपको 50-50 तो नहीं मिलेगा, जबकि पॉपुलेशन क्या है, 50-50 है, है ना। तो अनएम्प्लॉयड तो फीमेल हमारे यहाँ भी है, तो हमारे यहाँ पे ये सेक्स टूरिज्म क्यों नहीं बढ़ रहा है, ये सेक्स टूरिज्म हमारे इंडिया में क्यों नहीं बढ़ रहा है, ठीक है। तो देखो इसका सबसे बड़ा रीजन है इंडिया का, सबसे बड़ा सेवियर है फैमिली। इंडिया में हम लोग जो फैमिली सिस्टम है उसको आज भी हम लोगों ने बना के रखा हुआ है, ठीक है। तो क्या होता है कि अगर मेल कमा रहा है, मेल अगर जॉब कर रहा है, तो वो फीमेल को भी अपनी कमाई का थोड़ा हिस्सा देता है, है ना, एटलीस्ट वो होता है ना फैमिली में खाने को तो दे, दे ही देता है, है ना, ऐसा नहीं कि अपने हाल पे छोड़ दिया। जबकि Japan में ऐसा नहीं होता। Japan में क्या है, फैमिली सिस्टम है ही नहीं, सब ओन इज ओन है, क्योंकि वहां पे है ना लोग शादियां नहीं कर रहे हैं, अकेले रहना पसंद कर रहे हैं। तो ये जो फीमेल्स थी ना, इनकी जॉब चली गई, इसके बाद क्या हुआ, है ना, इन्हें सहारा देने के लिए कोई फैमिली बची नहीं, जॉब है नहीं, फैमिली है नहीं, है ना, कहाँ जाएंगे, सेक्सुअल टूरिज्म की तरफ जाएंगे कि नहीं जाएंगे। तो ये सेक्सुअल टूरिज्म का जो मेन रीजन है वो तो covid19 है, है ना, उसने सिचुएशन पैदा करी, ठीक है, बट covid19 तो सबके लिए था ना, फिर तो पूरे दुनिया में सेक्स टूरिज्म हो जाना चाहिए था, है ना। बट ये Japan में क्यों हुआ? तो Japan में, है ना, इसी वजह से हुआ कि Japan में हमारे इंडिया जैसा फैमिली सिस्टम नहीं था कभी भी, ठीक है। हमारे फैमिली सिस्टम में क्या होता है कि अगर कोई एक पर्सन क्या होता है, वीक होता है, तो जो फैमिली का कोई स्ट्रांग पर्सन है, यानी कि फाइनेंशियली स्ट्रांग पर्सन आ जाता है उसकी हेल्प के लिए, उसको सपोर्ट करने के लिए। तो this is the beauty of India, है ना, that is why हम बहुत सारी चीज़ों को क्या करते हैं, ऐसे ही सर्वाइव कर जाते हैं, ठीक है। अगर Japan में भी इस तरह का फैमिली सिस्टम होता, है ना, इन फीमेल्स ने शादी कर ली होती हमने, है ना, परिवार से दूर नहीं, नहीं हुई होती, तो शायद आज इनको, है ना, इस एरिया में तो नहीं जाना पड़ता और Japan को एक जो ग्लोबल ह्यूमिलिएशन का सामना करना पड़ रहा है वो शायद कम से कम नहीं करना पड़ता, ठीक है। तो पहला रीजन covid19 हो गया, दूसरा रीजन नो फैमिली हो गया, तीसरा यहां की जो फीमेल्स है ना वो लग्जरी बहुत करती हैं। वही है ना कि कमाओ उड़ाओ, वही वाला कॉन्सेप्ट है, इंडिपेंडेंट वुमेन वाला बहुत ज्यादा कॉन्सेप्ट है। तो क्या हुआ कि covid19 के टाइम पे जॉब चली गई, ठीक है, बट लग्जरी वही रही। covid19 के बाद जब रेस्ट्रिक्शंस हटे, है ना, फिर ये क्या करना था, जॉब थी नहीं बट लग्जरीज की आदत लग चुकी थी, तो ये लग्जरी के चक्कर में इन्होंने बहुत सारा कर्जा ले लिया, डेट ले लिया, है ना। अब डेट तो देना पड़ेगा, जॉब है नहीं, ठीक है, तो इसी डेट को भरने के लिए ये लोग क्या करने लगी, है ना, सेक्सुअल एक्टिविटीज में इंडल्ज हो गई। तो देयर आर है ना ओनली थ्री रीजन है ना to Japan Tokyo has become the capital of sex tourism. First one is covid nineteen, ठीक है, कोविड नाइन्टीन ने पूरी दुनिया को शॉक किया, तो Japan को भी है ना उसकी मैन्युफैक्चरिंग को भी उन्होंने, अ, अ, शॉक किया। एंड इसके अलावा फैमिली सिस्टम का ना होना, थर्ड वन इज है ना लग्जरी करने की आदत, ठीक है। अगर और डीप इकोनॉमिक रीजन की बात करें तो जो Japan है उसमें कोविड नाइन्टीन के बाद क्या हुआ है ना, जॉब्स में बहुत ज़्यादा कमियां आई हैं, सबके लिए जॉब्स में बहुत ज़्यादा कमियां आई हैं। और इसका रीजन क्या था, कोविड नाइन्टीन के टाइम पे जो मैन्युफैक्चरिंग थी वो बहुत कम हो गई, मैन्युफैक्चरिंग एकदम कम हो गई। अब जब मैन्युफैक्चरिंग कम हुई तो एक्सपोर्ट भी कम हो जाएंगे, और एक्सपोर्ट कम हो जाएंगे तो इनकी जो करेंसी है वो भी वीक हो गई, ठीक है। दैट इज वाई ये सेक्स टूरिज्म के रूप में है ना ये जो कंट्रीज हैं वो धीरे धीरे क्या होने, जो टोक्यो है वो धीरे धीरे उभरने लगा। पहले ये पार्कों से शुरू हुआ, देन उसके बाद क्या हुआ, अब ये ऑर्गेनाइज फॉर्म में काम कर रहा है, ठीक है। तो हमें भी इस चीज़ को ध्यान रखना चाहिए, हमारे लिए क्या है, एक लर्निंग है, है ना। आज हम लोग भी बहुत ज़्यादा प्राइवेसी प्राइवेसी चल रहा रहे हैं कि भाई हमें प्राइवेसी चाहिए, है ना, फैमिली के साथ नहीं रहना चाह रहे हैं। तो देखो कैसे, अ, फैमिली सिस्टम के ना होने से है ना Japan है ना कहाँ से कहाँ पहुँच गया, और ये सिर्फ चार सालों में हुआ है, ठीक है। तो हमें अपने फैमिली सिस्टम को बना के रखना चाहिए, ठीक है, एक दूसरे को सपोर्ट करना चाहिए फैमिली में, ठीक है। तीसरा है ना, हमें, अ, मल्टीपल इकोनॉमिक एक्टिविटीज में, हमें किसी एक जॉब के ऊपर डिपेंड नहीं रहना चाहिए, हमें मल्टीपल इकोनॉमिक एक्टिविटीज है ना करते रहना चाहिए। दैट इज वाई अगर हमारा एक सोर्स ऑफ अर्निंग जाता है तो कम से कम एक सोर्स ऑफ अर्निंग रहे जो हमें क्या करे है ना, सस्टेन करके रखे है ना इस मार्केट में, इस दुनिया में, ठीक है। तो हमें ये लर्निंग मिलती है Japan से। बाकी अगर चलते चलते जान लेते हैं Japan के बारे में कि भाई Japan कहाँ है, तो Japan की जो लोकेशन है वो देखो पैसिफिक सी में है, ये, ये नॉर्थ पैसिफिक ओशियन में है, ठीक है। नियर बाई कंट्रीज की अगर बात करें तो साउथ कोरिया, नॉर्थ कोरिया, ठीक है, चाइना, ठीक है, ऊपर रशिया भी है, ठीक है। तो वन टू थ्री फोर, ठीक है, चार कंट्री है इसके नियर बाई, ठीक है। और सी ऑफ Japan है, इसके वेस्ट में सी ऑफ Japan है और ईस्ट में नॉर्थ पैसिफिक ओशियन है। अगर साउथ में जाओगे तो आपको ईस्ट चाइना सी देखे, देखने को मिलेगा। तो, अ, इसकी जो अगर बात करें इसकी करेंसी और कैपिटल की, तो इसकी जो करेंसी है वो, इसकी जो कैपिटल है वो टोक्यो है, कैपिटल जो है टोक्यो है। और अगर करेंसी की बात करें तो इसकी जो करेंसी है वो येन है, ठीक है, यही लगातार गिरती जा रही है जिसकी वजह से है ना ये प्रॉब्लम्स हो रही हैं। पॉपुलेशन है ना की बात करें तो 12 करोड़ की पॉपुलेशन है, तेजी से डिक्लाइन होती जा रही है। और प्राइम मिनिस्टर अभी हाल ही में नए मिले हैं, है ना, शिगेरू इशिबा, ठीक है। क्या है गवर्नमेंट का सिस्टम कैसा है यहाँ पे, डेमोक्रे-, डेमोक्रेसी है, यूनिटरी स्टेट है, कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की है, ठीक है, पार्लियामेंट्री सिस्टम है। तो ये रही Japan के बारे में बेसिक इन्फॉर्मेशन। बाकी इस इशू पे आपका क्या सोचना है आप कमेंट सेक्शन में मुझे बता सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, thank you so much and God bless you all.